Hello friends, welcome back to the quick support dot tech channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने कैसे कार्टून वीडियोस क्रिएट कर सकते हैं। इस तरह की वीडियो का आजकल बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड चला हुआ है, इंस्टाग्राम पर भी और यूट्यूब पर भी, और ये वीडियो बनाने बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो मैं आज की इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि आप इस तरह के वीडियोस कैसे बना सकते हो। So let's begin the video. तो सबसे पहले जाना है आपको प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है TwinCraft. उसके बाद आपके पास ये एप्लीकेशन आ जाती है, तो आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद जैसे आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हो, इंस्टॉल करने के बाद आपको एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जिसमें कि पूछा गया है कि आप एप्लीकेशन की लैंग्वेज क्या रखना चाहते हो। तो मैं यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट करके डन कर दूंगा। नेक्स्ट आपसे दोबारा पूछा जाएगा सिलेक्ट कंटेंट लैंग्वेज, तो आप अपने कंटेंट लैंग्वेज की इंग्लिश सेलेक्ट कर सकते हो या तो हिंदी भी कर सकते हो। उसके बाद हम डन के बटन पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट आपको यहाँ पे प्लस का आइकन मिल जाएगा, तो आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जिसमें कि आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहले पोर्ट्रेट, जो कि रील और शॉर्ट्स के लिए यूज़ किया जाता है, नाइन इंटू सिक्सटीन का रेशो। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो आप लोग लैंडस्केप का दिया गया है सिक्सटीन इंटू नाइन का रेशो, और कॉमिक स्ट्रिप का भी दिया गया है। तो आपको जिस भी इसमें वीडियो क्रिएट करनी है आप उसको सिलेक्ट कर लेना। तो मैं यहाँ पे लैंडस्केप मोड को सिलेक्ट कर लेता हूँ। नेक्स्ट यहाँ पर आपके पास चूज़ बैकग्राउंड का ऑप्शन आ जाता है। फिलहाल यहाँ पे चेंज बैकग्राउंड लिखा हुआ है, तो आप इसमें से कोई सा भी बैकग्राउंड सेलेक्ट कर सकते हो। तो आपको बहुत सारे बैकग्राउंड यहाँ पे मिल जाएंगे, जैसे कि आप स्वाइप करोगे तो आपको बैकग्राउंड बहुत ज़्यादा दिखेंगे। तो यहाँ पे मैं अपने अकॉर्डिंग एक बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे आप नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करते हो, यहाँ पर आपके पास करेक्टर सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाता है। तो आपको यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा करेक्टर दिए गए हैं, जिन पे स्टार लगा है वो पेड करेक्टर हैं, और जिन पे स्टार नहीं लगा है वो अनपेड है, मतलब फ्री है वो करेक्टर। तो यहाँ पे एक करेक्टर ऑटोमेटिकली सिलेक्ट रहता है, तो मैं दूसरा भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे हम करेक्टर पर क्लिक करेंगे तो डाउनलोडिंग का ऑप्शन आएगा और आपका मेन करेक्टर डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ के आपको दोबारा से नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है और ये फ्रेम कुछ इस तरह से सेट हो जाएगी। अभी आपको अगर करेक्टर की मूवमेंट करवानी है तो आप देख सकते हो कि मैं जैसे ही अपने फिंगर स्वाइप कर रहा हूं तो करेक्टर की मूवमेंट हो रही है। तो इस तरह से आप इस दोनों करेक्टर को मतलब मूव करवा सकते हो, लेफ्ट या तो राइट को, और इनसे कुछ भी करवा सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे ऊपर आपको एक माइक का ऑप्शन मिल रहा है। जैसे आप देखो कि ये करेक्टर बहुत कुछ बोलते हैं, तो आपको इनसे बुलवाना चाहते हो तो आपको यहाँ पे माइक के बटन पर क्लिक करना है and while using the app पे आपको क्लिक कर देना है। तो आप देखोगे नीचे की रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो आपने जो भी इससे बुलवाना है वो आप यहाँ पे बोलोगे एंड नेक्स्ट यहाँ पे सेव का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको सेव के बटन पर क्लिक कर देना है। सबसे पहले आपको स्टॉप के बटन पर क्लिक करके सेव के बटन पर क्लिक करना है। तो इससे होगा ये कि आपका करेक्टर जो बोलेगा वो यहाँ पर सेव हो जाएगा।
उसके बाद आप दूसरे करेक्टर से कुछ बुलवाना चाहते हो तो उसके लिए भी आपको रिकॉर्ड के बटन पर क्लिक करना है और जो भी आप बुलवाना चाहते हो आप वो डायलॉग यहाँ पे बोल सकते हो। तो मैंने यहाँ पे डायलॉग बोल दिया है और सेव के बटन पर क्लिक करूँगा तो ये करेक्टर की दोनों की जो है वॉइस सेव हो चुकी है। वैसे हम दोबारा से पहले करेक्टर को हम दोबारा से रिकॉर्ड करवाएंगे, अगला पार्ट जो दूसरे सेकंड पार्ट में बुलवाना चाहते हैं तो यहाँ पर हम रिकॉर्ड पर क्लिक करेंगे और दोबारा से हम बोलेंगे। उसके बाद हम स्टॉप के बटन पर क्लिक करके सेव के बटन पर दोबारा से क्लिक कर देंगे। उसके बाद हम दोबारा से देख सकते हैं कि मैंने स्क्रीन से इसको, इस करेक्टर को आउट कर दिया है, ठीक है। मतलब मैं जो लास्ट का फ्रेम जो सेट करना चाहता हूँ कि ये बोले और ये करेक्टर यहाँ से चला जाए, मतलब स्क्रीन से आउट हो जाए, तो कुछ इस तरह से मैंने इसको लास्ट टाइम पे मूव करके साइड में कर दिया, ठीक है। तो मेरा ये लास्ट फ्रेम बन चुका है। तो अभी इसको प्ले करके देखना है कि कैसा बना। तो यहाँ पे आपको प्ले का सिंबल मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है और आप देख सकते हो कि कुछ इस तरह से जो मेरा वीडियो था वो मैंने क्रिएट किया है।
क्या तूने क्विक सपोर्ट चैनल को देखा है?
हाँ हाँ मैंने भी देखा है।
यार उसके वीडियो बड़े अच्छे होते हैं, मैंने तो उसके चैनल को सब्सक्राइब भी कर रखा है। क्या तूने सब्सक्राइब किया है?
अरे सुन तो ले, कहाँ चला गया? मैंने भी सब्सक्राइब किया है।
बैकग्राउंड नॉइस को थोड़ा सा इग्नोर करना क्योंकि ये प्रोफेशनल नहीं है, आप थोड़ा प्रोफेशनल भी बना सकते हो। अभी कई बार क्या होता है कि जैसे आप यहाँ पे साउंड रिकॉर्ड करते हो तो आपको यहाँ पे साइड में एक सेटिंग्स का ऑप्शन भी मिलता है। तो जैसे आप सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो आप देख सकते हो यहाँ पर आपको दूसरे अलग से ऑप्शन खुल जाते हैं, जिसमें कि आप पिच को और टेम्पो को चेंज कर सकते हो अपनी वॉइस की। अभी यहाँ पे यूज़ नॉर्मल वॉइस भी लिखा हुआ है, अगर आप इस पर टिक कर देते हो तो जो आपकी नॉर्मल वॉइस है वो यहाँ पे यूज़ करेगा करेक्टर, लेकिन आपको ये सिलेक्ट नहीं करना है, दूसरी साउंड बहुत ही अच्छी है तो आप उस साउंड को ही चूज़ रखना। यहाँ से आप सेटिंग्स में छेड़छाड़ कर सकते हो अपनी वॉइस के लिए। अगर ज़्यादा चेंज हो जाती है तो रीसेट पे क्लिक करना है और ये दोबारा से रीसेट हो जाएगी। तो ये थे कुछ सेटिंग्स इसकी जो कि मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में एक प्लस का आइकन भी मिलता है और जैसे आप प्लस के आइकन पर क्लिक करते हो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। जैसे आप फ्रेम के बीच में ही करेक्टर ऐड करना चाहते हो वो कर सकते हो, बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हो वो भी कर सकते हो, ऐड प्रॉप्स भी कर सकते हो, इमेज भी ऐड कर सकते हो, sound effect, add text, text transition, visual effect, add sticker, add background music, ये सारे ऑप्शन यहाँ पे आप करंटली उस टाइम फ्रेम पे यूज़ कर सकते हो। आपको कहीं भी दोबारा से बैक करने की ज़रूरत नहीं है, प्लस के आइकन पर क्लिक करके आप ये सब कुछ काम एक साथ ही उसी फ्रेम पे कर सकते हो। अभी मान लीजिए आपका वीडियो बनके तैयार हो चुका है और आपको उस वीडियो को एक्सपोर्ट करना है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो राइट साइड में आपको एक एक्सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाता है ऊपर कॉर्नर में। तो यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट के बटन पर क्लिक करना है और अपने किसी भी गूगल अकाउंट से इसको साइन इन कर लेना है। तो मैं जल्दी से साइन इन कर लेता हूँ। साइन इन होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा जिसमें कि ऐड डिटेल का ऑप्शन आ जाता है एंड आपका जो भी प्रोजेक्ट था उसका नाम आ जाता है, जो कि लिखा हुआ है माई मूवी जीरो। इसको आप एडिट भी कर सकते हो और नीचे यहाँ पे रिमूव वाटरमार्क लिखा हुआ है, अगर आप इसको रिमूव करना चाहते हो तो आपको इसकी पेड सब्सक्रिप्शन लेनी पड़ेगी। तो यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट के बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक परमिशन दे देनी है। परमिशन देने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि वीडियो एक्सपोर्ट होने लग जाएगा और यहाँ पे जैसे आपका वीडियो एक्सपोर्ट हो जाता है आप उस वीडियो को कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो, या तो इंस्टाग्राम हो, यूट्यूब हो रील्स वगैरह, फेसबुक, कहीं पे भी उसको यूज़ कर सकते हो। आपको इन वीडियो पे कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आती है। मैंने इस वीडियो में आपको बताया कि आप इस तरह के Cartoon video kaise bana सकते हो, लेकिन ये कुछ प्रोफेशनल नहीं था जो मैंने आपको क्रिएट करके बताया। बस मैंने आपको सैंपल दिखाए हैं कि आप इस तरह के वीडियोस कैसे क्रिएट कर सकते हो। तो बस यार आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक मार देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर से मार देना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video.